हमको याद है हम नौ वर्ष के इस विश्वविद्यालय के स्टूडेंट बने, तब हम बहुत छोटे थे और पिताश्री प्रजापिता ब्रह्मा ने बच्चों के लिए एक गुरुकुल के रीति से बोर्डिंग खोला था और हम छोटे-छोटे बच्चे बच्चियां वहाँ पढ़ते थे और ज्ञान की धारणा के क्लासेस करते थे। स्थूल पढ़ाई भी, हिंदी सीखना, क्योंकि हम सिंध से थे, हिंदी सीखना, लिखना, बोलना, ये सब हम वहाँ ही सीखे हैं। तो उस समय का सीन मुझे याद है कि हम लोग एक डायलॉग करते थे। जो भी वहाँ बोर्डिंग देखने आते थे ऑफिसर्स, उन्हों को हम छोटे-छोटे बच्चे हमारे से भी छोटे करते थे, एक डायलॉग सुनाते थे उन्हों को। तो डायलॉग क्या था, एक थी ब्रह्मा कुमारी और दूसरा था भूला भाई सौदाई, भूला भाई भूलने वाला। तो डायलॉग में ब्रह्मा कुमारी उससे पूछती है, भाई जी आप कौन हो, आप जानते हो आप कौन हो? तो वो भाई कहता है, ये कोई पूछने की बात है, मैं कौन हूँ? मैं मानव हूँ, मैं बड़ा ऑफिसर हूँ, ये हूँ वो हूँ, जो अपने ऑक्यूपेशन देते ही है। वो पूछती हूँ आप कौन हो? तो वो बेचारा आश्चर्य में आता है, मैं कौन हूँ ये तो जानता ही हूँ ना। तो ब्रह्मा कुमारी उसको कहती है कि देखो, जो आपने ऑक्यूपेशन दिया वो तो आपके शरीर का हुआ, शरीर तो आप कहते हो मेरा है, मैं पूछती हूँ मैं कौन वो बताओ। मेरा तो आपने बता दिया, मैं ऑफिसर हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मानव हूँ, मानव का शरीर है, लेकिन आप कौन हो?
तो वो थोड़ा सोचने लगता है। फिर ब्रह्मा कुमारी उसको समझाती है, तो देखो मैं और मेरा दो शब्द है। आप कहते हो शरीर मेरा है, आज मेरे सिर में दर्द है, कभी ये नहीं कहते हो आज मैं सिर में दर्द है, आज मेरा मन जो है वो उदास है, मैं मन उदास हूँ, ये कभी भी नहीं कहते हो। तो जहाँ मेरा शब्द आता है उससे बिना मैं मालिक होता है। कोई भी चीज़ मैं कहती हूँ मेरी है तो मैं मालिक हूँ, तब कहती हूँ ये मेरी है या मेरा है। तो इस शरीर का मालिक मैं कौन, स्व को पहचानो। तो आप जानते ही हो कि मैं ज्योति स्वरूप भ्रकुटी के बीच में चमकने वाली आत्मा हूँ। तो ये मैं कौन का ज्ञान उसको बहुत अच्छी तरह से डायलॉग में ही सुनाते थे और वो हंसते रहते थे, हाँ बहन बात तो ठीक है, बच्चों ने बात तो बहुत अच्छी सुनाई।